तुम केवल एक दर्शक हो, देख रहे हो कि शरीर भूका है, फिर तुम खाते हो और कहते हो अब मैं संतुष्ट हूँ, पिरन्तु तुम संतुष्ट नहीं हो, तुकि भूक पहले से तुमारी नहीं थी, पहले तुमने शरीर में भूक देखी, अब शरीर में संतुष्टी महस लेकिन तुम केवल एक साक्षी हो, जैसे एक दरपन भूके विक्ति को प्रिति बिंबित करता है और फिर संतुष्ट विक्ति को, पर दरपन ना भूका था ना संतुष्ट, एक दिन तुम स्वस्थ हो, दूसरे दिन बिमार, दरपन केवल प्रिति बिंबित करता है, एक दिन जवान दूसरे दिन बूडे, एक दिन प्यार करते हैं, दूसरे दिन नफरत, दर्पन का काम केवल प्रिति बिम्बित करना है, पर हर बार तुम उससे पैचान बनाने लगते हूं, इस पैचान को रोग दो, और अचानक तुम देखोगे, कि तुम ना कभी बिमार हुए, ना पैदा हुए, और ना मरोगे, तुम अनन्त के स्ट्रोथ हो, दर्पन की तरह केवल साक्षी बनो, पैचान से मुक्थ हो जाओ और अपनी शास्वत्ता को अनुभव करो, पढ़ाओ. झाल